मेगी, मेकरोनी, चौमिन हर चीज अनहेल्दी है और बच्चों को यही चीज़े बहुत जादा पसंद आती है तो इन चीजों के साथ सथ हमें कुछ हेल्दी भी खिलाना चाहिए तो मैं लेके आई हूँ आज वेज अपे की रेसिपी इसमें आप जितनी मर्जी सबचे डाली बच्चों को ना पता चलेगा और टेस्ट पीस का बहुत ही बढ़िया आएगा तो वेज अपे बनाने के लिए मैंने दो कप सूजी ले ली है यह नॉर्मल वाली सूजी है बारिक वाली सूजी नहीं ली थोड़ी मोटी वाली सूजी है तो इसमें हम डाल देते हैं हाफ कप दही हमने यह पर फ्रेश लिया है खटी वाली दही नहीं लेनी है तेस्ट थोड़ों से खटा आता है तो दही को और सूजी को अच्छे से मिला लेते हैं तो बस मिलाने के बाद इसमें हम डाल देते हैं पानी तो अभी हम थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालेंगे जितना पानी ज़रुत होगे एक कप पानी लिया है उसमें अभी आधा डाला है और मिक्स करके देख लेते हैं कि कैसी कंसिस्टेंसी है क्योंकि सूजी बहुत सारा पानी अब्जॉब भी कर लेती है पी लेती है तो पानी थोड़ा से जाधा डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और पानी डालके इसे में 15-20 मिन ट्रेस्ट करने के लिए छोड़ना है क्योंकि तपीस की सही से कंसिस्टेंसी पता चलेगी सूजी जितना पानी पीना होगा एक बार पी लेगी और उसके बाद हम इसे आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे तो यहां पर तब तक सूजी पानी प कर सकते हैं ब्रॉकली डाल सकते हैं आप इसमें बीन्स डाल सकते हैं कैपसिकम डाल सकते हैं सब कुछ कोई भी सबजी इसमें डल सकती है अराम से तो अब हमने एक बड़ा बाउल ले लिए क्योंकि सूजी काफी जादा फूल चुकी है अब हम इसमें पानी आड़ कर देते ह तो पानी डालने के बाद बिल्कुल अच्छे से इसकी नाemieं थिक चाहिए ना जाध ही थिक consistency चाहिए जैसे इडले के लिए हम बनाते हैं बिल्कुल वैसी ही consistency हमें इसकी चाहिए जाधा ना flowing होनी चाहिए और नाование जाधा थिक तो देखे बिल्कुल सही consistency हमारी हो गई है, अब हम इसमें add कर देते हैं, हमारी जो सबजियां हमने रखी हुई थी तो sweet corn, गाजर और प्याज हम तीन चीजे इसमें डाल रहे हैं, आप टमाटर भी डाल सकते हैं तो इसमें हम अच्छे से डाल के से mix कर लेते हैं, और basic से इसमें मसाले जाएंगे, बहुत ही जादा basic सी recipe है, बिल्कुल spicy नहीं बनाएंगे, अगर हम बच्चों के लिए बना रहे हैं, तो बड़ों के लिए बना रहे हैं, तो आप इसमें जादा मसाले भी add कर सकते हैं तो देखिए, अच्छे से mix कर लिया है, और अब हम इसमें डाल देते हैं हमारे नमक मिर्च, सिर्फ नमक और मिर्च मैं इसमें डाल रही हूँ, आप black pepper powder भी इसमें डाल सकते हैं, या oregano, या mix herbs हो, आप वो भी इसमें डाल सकते हैं, धनिया भी डाल सकते हैं, पालग भी डा अब हम इसमें डाल देते हैं, बेकिंग सोडा, थोड़ा सा बेकिंग सोडा लिया है, तकरीबन वन फोट से भी कम होगा, इतना ही हमें डालना है, बहुत जादा इसमें सोडा डालने की ज़रुरत नहीं पड़ती, इसमें अच्छे से fluffy होके बन जाती है, बिल्कुल fully fully बनें एक अपम मिकर बजार में बड़ी असानी से मिल जाता है, ओन लाइन भी बहुत ही अराम से मिल जाएगा, तो थोड़ा सा इसे घी से हम grease कर लेते हैं, ताकि अपे जो हैं वो पैन में चिपके नहीं, और flame हम इसका भी low ही रखेंगे, low flame पर बनाएंगे, और इसे एक एक के आसपास जितना यह फिल हो जाए, उतना हमने इसमें डाल कर इसे छोड़ देना है, दस दो से तीन मिनट के लिए, तो दीखे पूरा अब हम ट्रे मने भर ली है, अब हम इसे धक्कन लगा कर दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देते हैं, दो तीन मिनट हो चुके हैं, अब हम इसे पलेट लेते हैं, और दूसरी तरफ से भी अच्छे से हम इसे सेख लेंगे, अगर आप चाहें, तो दुबारा से एक बरी ओयल थोड़ा से अप्लाए कर सकते हैं, पर मैंने नहीं किया, थोड़ा से अगर आप अप्लाए कर देंगे, तो दूसरी तरफ से भी आपका क्रिस्पी बन जाएंगे, तो पलेट कर दो मिनट के लिए हम इसे और छोड़ देंगे, और इसे आप हरी चटनी, लाल चटनी या शेजवान सॉस किसी के साथ भी खाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा, बच्चों को टिफिन में देना चाते हैं, वो भी दे सकते हैं, बच्चों को बह अफ्ते में दो बारी ये रेसिपी बन ही जाती है, और टिफिन में तो जरूर रेसिपी में एक से दो बारी जाती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, और ये ठंडे होने के बाद भी अच्छे लगते हैं, इसे ठंडे होने के बाद भी आराम से टिफिन में बच सारी आ जाती है और बच्चों को सबजियां खलाने बड़े ही जरूरी होती है तो हमें इस रेसिपी को ज़रूर ट्राय करना चाहिए तो अगर आपको यह मेरी रेसिपी पर वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो जल्दी मिलते हैं एक और नही